हाँ तो नमस्कार दोस्तों, जनगणना विभाग में नई भर्ती आज शुरू हो चुकी है। इसमें आपको कोई भी Exam नहीं देना है, इसकी सीधी भर्ती होगी। इसमें पूरी पोस्ट की संख्या तीन सौ नवासी है और इसका आवेदन बहुत ही जल्दी शुरू हो चुकी है। तो चलिए मैं इसके बारे में पूरी जानकारी आप सभी को दे दूं, तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखते रहिए। और अभी तक मेरे Tech Champaran चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे Tech Champaran चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर डेली आता रहता हूँ जॉब और एजुकेशन संबंधित नई नई वीडियो और पहुँचाता रहता हूँ आप सभी तक। तो चलिए मैं इसकी पूरी नोटिफिकेशन आप सभी को दिखा दूँ, एज क्या है, सैलरी कितना मिलेगा और जो भी पूरी संपूर्ण जानकारी है इस वीडियो में देने वाला हूँ। हाँ तो यहाँ पर देखिए कि Census Of India Vacancy 2020, विभाग संस्था संगठन का नाम जनगणना विभाग है। पद का नाम इसमें स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर, मैप ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का है। इसमें पूरी पदों की संख्या यहाँ पर देख रहे हैं कि तीन सौ नवासी है। नौकरी का प्रकार तो ये नौकरी सरकारी नौकरी है। इसमें चयन प्रक्रिया पर्सनल इंटरव्यू पर होगी, इसमें आपको कोई भी Exam नहीं देना है और इसकी सीधी भर्ती होगी पर्सनल इंटरव्यू पर ही। यहाँ पर देख रहे हैं कि और यहाँ पर देख रहे हैं कि सैलरी लेवल सात से लेवल तेरह तक है और इसका official website census India dot G O V dot in पर जाकर आप सीधे नोटिफिकेशन इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर कर और वहाँ से भी लॉगिन कर कर आप पूरी जानकारी ले सकते हैं और वहाँ से भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। भर्ती परीक्षा का नाम है सेंसस ऑफ इंडिया और ये सभी भर्ती के लिए जो पोस्ट है वो है। पद की श्रेणी नियमित है, रेगुलर पोस्ट है और पदों का नाम चलिए मैं बता दूं और संख्या क्या क्या है। उप रजिस्ट्रार जनरल के लिए आठ, अपर निदेशक के लिए दो, संयुक्त निदेशक जनगणना संचालक के लिए उन्नीस, संयुक्त निदेशक के लिए नौ, सहायक रजिस्ट्रार जनरल के लिए एक, उप निदेशक ईडीपी तेरह, मानचित्र अधिकारी चार, सहायक निदेशक जनगणना ऑपरेशन बावन, सहायक निदेशक डाटा सेंटर पचपन, सहायक निदेशक प्रवेश एक, अनुसंधान अधिकारी चार, सांख्यिकी अन्वेषक दो सौ, वरिष्ठ भूगोलवेत्ता तीन और कार्यकारी अधिकारी जो है अठारह है। यहाँ पर चलिए एजुकेशन क्या मांग रहा है, तो यहाँ पर देख रहे हैं कि एजुकेशन है शैक्षणिक योग्यता एवं अनुभव। इस भर्ती के लिए उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त से BE, BTech, master degree, graduation degree होना चाहिए या उसके समकक्ष डिग्री होनी चाहिए। वही उम्मीदवार इस भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एज लिमिट, तो इस भर्ती में आवेदन करने के लिए उम्मीदवार की आयु न्यूनतम इक्कीस वर्ष और अधिकतम आयु छप्पन वर्ष के अंदर होना चाहिए। और आयु सीमा में छूट से संबंधित जानकारी के लिए भर्ती प्रकाशित नोटिफिकेशन देखें। सैलरी क्या है, तो इस भर्ती में वेतन मान आपको सेंसस ऑफ इंडिया रिक्रूटमेंट 2020 में वेतन मान नोटिफिकेशन के अनुसार सेवन से ले, लेवल तेरह पर मंथ रहेगा। और सैलरी की अधिक जानकारी के लिए भी आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए आवेदन की फीस, तो इसमें आवेदन की फीस कोई नहीं लगेगा। इस भर्ती सेंसस ऑफ इंडिया भारती 2020 में उम्मीदवार को आवेदन करने की फीस, परीक्षा शुल्क, सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग, जनरल ओबीसी निःशुल्क और अज्जा अज्जा दिव्यांग वर्ग S T S C P H निःशुल्क है। और फीस की अधिक जानकारी के लिए प्रकाशित ऑफिशियल नोटिफिकेशन जरूर देखें। और यहाँ पर देखने की आवेदन करने की तिथि 14/3/2020 से शुरू हो चुकी है और इसका लास्ट डेट 25/4/2020 तक है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए मैं आप सभी को इस वीडियो को इससे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि सब कोई इसमें ऑल इंडिया के लोग भर सकते हैं, इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।